हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे यहाँ पर Bharat wire ropes and limited से रिलेटेड। ये एक शेयर है जिससे रिलेटेड हमने काफ़ी बार वीडियो बनाई है, लगभग आठ महीने से लेके एक साल तक हो गए हम बार बार यहाँ पर वीडियो बना रहे हैं और जब भी वीडियो बनाते हैं एक अच्छे रिटर्न हमें मिलते हुए नजर आते हैं। तो अगेन Bharat Wire से रिलेटेड यहाँ पर वीडियो बनाने जा रहे हैं, जहाँ पर हम यहाँ पर बात करेंगे इसके फंडामेंटल, टेक्निकल की और क्या ये शेयर अभी लेना चाहिए, बेचना चाहिए, उससे रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा ताकि इस तरीके की वीडियो आपको मिलते रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, बट यहाँ पर सीखना है और सीखने के लिए वीडियोस जाके देखिए तो सीखने को मिलेगा और जितना आप सीखोगे उतना पैसा आपका बनता हुआ नजर आएगा। और साथ में सीखने के लिए इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट करें। Basics to advance technical research, fundamental और कब लेना है, कब बेचना है, किस तरीके से स्टॉक यहाँ पर काम करते हैं, वो सारा का सारा आपको एक आइडिया आता हुआ दिखाई देगा। सत्रह हजार पाँच सौ का कोर्स है, पूरा कंप्लीट कोर्स, थ्री मंथ्स की practical learning, strategy use in stock market. और इस कोर्स को करने के बाद याद रखिए, ये कोर्स सबसे पहले तो एक डेढ़ लाख रुपए का है, जो मैं आपको बड़े सस्ते में सिखा रहा हूँ। दूसरा, इस कोर्स को करने के बाद दुनिया की किसी भी मार्केट में जाके ट्रेडिंग, इन्वेस्टिंग, स्विंग ट्रेड जो करना है वो करिए, पैसा अपने आप बनेगा। दूसरा, आप हमारे WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं, बारह सौ रुपये पर मंथ देके WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं, जहां पर आपको पैसा बनता हुआ नजर आएगा, जहां पर स्टॉक्स हम देते हुए नजर आते हैं, बट रिकमेंडेशन वहां पर नहीं है, बट अपनी रिसर्च हमारे स्टॉक आपको देते हुए नजर आते हैं। दूसरा दूसरा आप क्या कर सकते हो, अगर किसी का पोर्टफोलियो बड़ा है, इन नंबरों पे कांटेक्ट करें, ओके, आप हमारे साथ मिलके काम करें, अच्छा खासा पैसा आपका यहाँ पर भी बनता हुआ नजर आएगा डेफिनेटली, ओके। और साथ में काम करेंगे तो आपको भी सीखने को मिलेगा, मुझे भी सीखने को मिलेगा। और आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर हम बात करते हैं Bharat wire rope and limited company की बात करें तो देखिए, आप देख रहे होंगे भारत में इंजीनियरिंग स्टॉक बहुत चल रहे हैं अभी, ओके। और आप देख रहे हैं कि हर एक इंजीनियरिंग, अगर हम बात करें कंस्ट्रक्शन या कुछ भी, तो रोप की जरूरत जरूर पड़ती है, चाहे ब्रिज बनाने में पड़े, ओके, यहाँ पर, या चाहे किसी भी काम में पड़े, तो यहाँ पर रोप्स की और वायर की जरूरत पड़ती है। और वो रोप्स और वायर कौन बनाता हुआ नजर आता है उन पर्टिकुलर सेगमेंट के लिए? Bharat wire and ropes limited. काफी बेहतरीन बढ़िया कंपनी है। यहाँ पर देखिए वायर रोप स्टिंग्स स्लिंग्स बनाती है, स्टील वायर से बनाती हुई नजर आती है, जो कि यहाँ पर आप देख रहे हैं जो वायर्स, जो इलेक्ट्रिसिटी वायर्स होते हैं, ओके, पोल्स पे लगते हैं, वो ये कंपनी बनाती हुई नजर आती है। Steel wire ropes, wire rope stands, ये अच्छा खासा इनका काम है और मोस्टली सारे कंट्रीज में, ओके, मोस्टली सारे कॉन्टिनेंट में ये कंपनी काम करती है। चाहे ऑस्ट्रेलिया ले लीजिए, ओके, यूरोप ले लीजिए, एशिया ले लीजिए, अफ्रीका ले लीजिए, साउथ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका, सब जगह ले लीजिए, कितनी सारी कंट्री में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। काफ़ी बेहतरीन यहाँ पर ये, यहाँ पर अच्छा खासा कंपनी का यहाँ पर बिजनेस मॉडल नजर आता है। आर प्रेजेंस यहाँ पर देख सकते हैं, कंपनी का प्रेजेंस क्या है, कंपनी किस तरीके से काम कर रही है।
ओके, और काफ़ी अच्छा यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है। तो आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं company steel wire, rope sling और यहाँ पर स्ट्रैंड से रिलेटेड कंपनी काम करती हुई नजर आती है। यहाँ पर 1216 करोड़ रुपए की मार्केट कैप है कंपनी की, ज़्यादा बड़ी मार्केट कैप नहीं है। 19 का पी है, इंडस्ट्री का पी 18 का है, तो कहीं ना कहीं सस्ता शेयर है आपको यहाँ पर दिखाई देगा। आर ओ सी आर ओ ई की बात करें, आर ओ सी आर ओ ई यहाँ पर कुछ खास नहीं है, बट यहाँ पर आप देखिए शेयर को अगर देखने का नजरिया होता है, अगर उस नजरिए से देखोगे तो आपके पैसे जरूर बनेंगे। डेट की बात करें 32% का डेट है, ज़्यादा डेट नहीं है। प्लेजिंग यहाँ पर 44% की आपको दिखाई दे रही होगी, तो कुछ नेगेटिव पॉइंट भी है, कुछ अच्छे पॉइंट है, बट हमें अच्छे पॉइंट को यहाँ पर ज़्यादा तवज्जो देना है। इंट्रिंसिक वैल्यू देखिए 222 की तो यहाँ पर इंट्रिंसिक वैल्यू नजर आती है। 180 के आसपास का शेयर है, तो यहाँ से यहाँ तक जाता है तो आपके पैसे ऑलरेडी 20 से 30% ऑलरेडी बढ़ गए, जो आपकी इस क्वार्टर में आ जाने चाहिए। यहाँ पर देखिए कभी इस शेयर ने 2018 में एक हाई लगाया था, शेयर में गिरावट हुई और उसी को दोबारा यहाँ पर शेयर पहुंचा और पहुंच के यहाँ देखिए ऑल टाइम हाई पे चलता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर आप देखोगे कुछ और चीजें, तो यहाँ देखिए कंपनी के नंबर्स, कंपनी लगातार बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रही है। हाईएस्ट एवर तो कंपनी के यहाँ पर सेल्स आई है, as well as operating profit यहाँ पर देखिए 46 करोड़ का है, जो कि हाईएस्ट एवर है। नेट प्रॉफिट देखिए जो कंपनी घाटा कर रही थी वो हाईएस्ट एवर 16 करोड़ के प्रॉफिट पे बैठी है। और यहाँ पर आप देखेंगे मार्जिन तो 28% के मार्जिन है जो अभी तक नहीं होते हुए नजर आए। तो यहाँ पर क्या दिखाई देता है, यहाँ पर दिखाई देता है कि कंपनी अच्छा काम कर रही है और बेहतरीन काम कर रही है। यहाँ पर देखिए सेल्स, कंपनी की सेल्स लगातार यहाँ पर बढ़ी है, अच्छा खासा परफॉर्मेंस है। नेट प्रॉफिट देखिए कंपनी का नेट प्रॉफिट यहाँ पर बढ़ा है, बासठ करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट भी है। रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी के रिजर्व जहाँ पर घाटे में थी और ना के बराबर रिजर्व थे, वहाँ 500 करोड़ के आसपास के रिजर्व्स है। बोरोइंग कंपनी की जहाँ 600-700 करोड़ थी वो 182 करोड़ रह गई है। तो इससे क्या प्रॉफिट होगा, इससे प्रॉफिट ये होगा कि यहाँ पर देखिए कंपनी जहाँ पर छः छः सात सात करोड़ रुपए का इंटरेस्ट पे कर रही थी, ओके, और वो इंटरेस्ट अब यहाँ पर धीरे धीरे कम हो जाएगा और कम होगा तो ऑब्वियस सी बात है अच्छा ही रहेगा, कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आएगा। वर्क इन प्रोग्रेस में 3 करोड़ रुपए का खर्च कर रखे है और कंपनी कितने की है, 1216 करोड़ रुपए की। अभी तक हम जब वीडियो बना रहे थे तो स्मॉल कैप माइक्रो कैप थी, अभी ये स्मॉल कैप कंपनी बन गई है, ठीक है। क्यों? क्योंकि कंपनी ने उसी तरीके का परफॉर्मेंस करके यहाँ दिखाया है। बात करें यहाँ पर कंपनी के कैश की, तो कंपनी का 9 करोड़ का कैश भी पड़ा हुआ है, पॉजिटिव कैश फ्लो पड़ा हुआ है। एज वेल एज यहाँ पर आप देखोगे तो कंपनी के जो PROMOTERS है अपनी हिस्सेदारी इस क्वार्टर में बढ़ाई है, उन्होंने मोर देन 3% की हिस्सेदारी इस पर्टिकुलर क्वार्टर में बढ़ाई है, जो कि क्या है एक पॉजिटिव बात है। साथ में यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा कि एफ I Is ने भी हिस्सेदारी बढ़ाई है और लगातार 2-3 क्वार्टर से बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। डी I Is की बात करें 3.61% की हिस्सेदारी है, डी I Is ने यहाँ पर हिस्सेदारी थोड़ी सी बेची है, ओके, पब्लिक की बात करें, पब्लिक के पास 55% के शेयर है, पर उनमें से भी कुछ शेयर यहाँ पर कुछ पर्टिकुलर लोगों ने लेके रख रखे हैं। तो ये सारे के सारे क्या है, पॉजिटिव फिगर्स दिखाई देते हैं। ओके, ब्लॉक डील्स देखनी है, ब्लॉक डील्स देख लीजिए, जो कि हमेशा होती हुई नजर आती है। बट हम क्या बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कंपनी के फंडामेंटल्स एकदम बेहतरीन, PROMOTERS की होल्डिंग बढ़ती हुई नजर आ रही है, एफ आईज बढ़ा रहे हैं, तो मतलब शेयर क्या है, बेहतरीन शेयर यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है। अब बात करेंगे चार्ट से रिलेटेड, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए भारत वायर एंड रोप, तो भारत वायर एंड रोप के चार्ट को देखें तो यहाँ पर इसका जो ऑल टाइम हाई था, ओके, इस 2018 में बनाया था, वो यहाँ पर क्रॉस करके चीजें ऊपर ऑलरेडी जा चुकी है और शेयर एक पैटर्न बना रहे हैं, ओके, जो कि यहाँ पर स्टेज टू का पैटर्न होता है, एक काफी बेहतरीन पैटर्न बना, बन, माना जाता है। और इसके हिसाब से जैसे ही ये इस वाली पर्टिकुलर रेंज से निकलेगा, जो कि आप कह सकते हो यहाँ पर आपको अगर आप देखोगे तो आपको दिखाई दे रहा होगा पोल एंड फ्लैग, और पोल एंड फ्लैग का जब ब्रेकआउट होता है, जब ये 187, 188 के ऊपर निकलेगा ये शेयर, तो ये शेयर एक रैली करता हुआ नजर आएगा। और कितनी रैली होगी यहाँ पर देखिए, ये शेयर में रैली जो होगी तीन सौ बीस रुपए तक के यहाँ पर टारगेट मिलेंगे। बट इससे पहले दो सौ बाईस रुपए का हमने क्या देखा था, यहाँ पर आप देखोगे तो दो सौ बाईस रुपए की इंट्रिंसिक वैल्यू थी। तो दो सौ बाईस रुपए को अगर हम यहाँ से कैलकुलेट करते हैं तो यहाँ पर आपको समझ में आएगा कि शेयर में अभी भी आप देखोगे तो लगभग लगभग तेईस चौबीस परसेंट की, ओके, तेईस परसेंट के आसपास की यहाँ पर क्या है, पच्चीस परसेंट की, तो यहाँ पर इंट्रिंसिक वैल्यू के हिसाब से यहाँ पर शेयर भागेगा। एज वेल एज जो कप विद हैंडल पैटर्न का जो ब्रेकआउट हुआ है उसके हिसाब से शेयर यहाँ पर भागेगा, ठीक है। और चीजें यहाँ पर रुकने नहीं वाली, क्यों नहीं रुकने वाली, क्योंकि अगर मैं आपको फिबोनाची टेक्निक के हिसाब से चीजें यहाँ पर दिखाऊं तो आपको पता चलेगा कि इस शेयर के जो टारगेट है, ठीक है, इस शेयर के जो टारगेट है वो टारगेट यहाँ पर काफी बेहतरीन आते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आप देखेंगे तो जैसे ही ये शेयर इस पर्टिकुलर रेंज से, ओके, जो इसके इंट्रिंसिक वैल्यू थी उसके ऊपर जैसे ही निकलेगा, ठीक है, इस शेयर में एक तेजी होगी जो इस, इस जो इसे कहाँ तक लेके जा सकती है, पाँच सौ रुपए तक, पाँच साढ़े पाँच सौ रुपए तक भी लेके जा सकती है। तो इसमें टाइम लगेगा, ठीक है, बट ये जो पैटर्न बन रहा है ना, ये पैटर्न बुलिश पैटर्न है और ये पैटर्न काफी अनोखा और अच्छा पैटर्न है। यहाँ पर हम देखें तो अस्सी रुपए से ये स्टॉक्स को मैं आपको यहाँ पर बताते आ रहा हूँ, अभी तक ये डबल हो चुका है, मोर देन डबल हो चुका है, और यहाँ पर डबल क्या, अब तो और भी ज्यादा पोटेंशियल नजर आता है। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, चीजों को सीखना है और इन नंबरों पर कॉन्टेक्ट करके आप सीख सकते हैं। So thank you so much, God bless.